अक्सर आप लोगों ने सुना होगा कि khali hath आए थे और khali hath जाएंगे। ये khali hath आना और khali hath जाना क्या है? अब इसमें क्या है कि khali hath आए थे और khali hath जाने में यह है कि हम ऊपर से कुछ लाए नहीं थे, न ऊपर कुछ ले जाने वाले हैं, न तो ऊपर से कुछ लाए थे न ऊपर कुछ ले जाने वाले हैं। तो अब इसमें हम khali hath आए थे और khali hath जाना है। पर इसको ऐसे समझिए कि प्रश्न यूँ है कि क्यों कमाना किसके लिए? बीवी के लिए, बच्चों के लिए, उनके लिए कमाना है। तो कमा हुए पैसों का क्या कमाएंगे? क्योंकि बच्चे भी फिर कमाएंगे, बच्चे के बच्चे भी कमाएंगे और उनके बच्चे भी कमाएंगे। तो एक कमाने का सिलसिला हमारा जारी रहेगा। उन सभी कमाइयों को छोड़कर हमें जाना पड़ेगा, यहीं छोड़कर जाना पड़ेगा कमाइयों को। और सारी कमाइयाँ कहाँ जाएगी? बैंकों में। और बैंक किसका है? रथशील्ड का। क्योंकि बैंकिंग सिस्टम के जनक रथशील्ड है, जिन्होंने सभी बैंकों का एक तरीका बनाया। रथशील्ड ने बैंकों का बनाया, आपका जमा धन उसमें है। मान लीजिए कि बैंकों का निजीकरण हो जाता है, उनको रथशील्ड को वापस सौंप दें, तो फिर आपके धन का क्या? और हम सभी रथशील्ड के कैदी हैं जो काम कर रहे हैं, दौड़ रहे हैं तेजी से, कोई धीरे दौड़ रहा है, कोई तेज दौड़ रहा है, कोई और फास्ट दौड़ रहा है। अब हम समझें कि रथशील्ड कौन है। रथशील्ड सर्पलोक नागलोक का प्राणी है। उसे स्वर्ण चाहिए था, स्वर्ण पाने के लिए उसने मानवों का निर्माण किया और मानवों ने स्वर्ण कमाया और स्वर्ण को बाद में कागज पर्ची नोटों के बदले उसे खरीद लिया। अभी तक मानवों के पास कागज के नोट यानी कागज की पर्ची थी, जिसे पाकर मूर्ख मानव स्वयं को धनवान समझ रहे थे। वह कागज के टुकड़े भी छीन लिए जाएं डिजिटल करेंसी के नाम पर। तो मानव ने कमाया क्या? केवल वह वहम अमीर होने का, जबकि वह कभी अमीर हो ही नहीं सकता जब तक उसके पास अपनी भूमि, स्वयं का उगाया अनाज, हरी सब्जियां, स्वर्ण और स्वतंत्रता नहीं होगी। मानव तब तक स्वतंत्र नहीं है जब तक वह रथशील्ड का गुलाम है, कैदी नहीं। यही कारण है कि मानव khali hath आया था और khali hath जाना है। इसका रूप यही, अपने जर्जर शरीर को बदलने और शरीर बदल जाने पर फिर आ जाता है।
गुलामी करने रथशील्ड की। लेकिन आजीवन इस भ्रम में जीता है कि वह आज़ाद है, अमीर है, और जब तक जाता है फिर khali hath चला जाता है। लोग समझते हैं कि पूजा पाठ, भजन कीर्तन, व्रत उपवास करके, ध्यान करके जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाएंगे, लेकिन ये भ्रम भी रथशील्ड का ही फैलाया हुआ है। क्योंकि हम जब तक मन से प्रभु के नाम का स्मरण नहीं करेंगे, सिर्फ दिखाने के लिए पूजन पाठ इत्यादि, भजन कीर्तन करेंगे, उपवास इत्यादि करेंगे, तो उससे हमें जीवन मरण का कोई लाभ नहीं होगा। अब साधु संत की कहानियाँ हमने सुनी है, आध्यात्मिक ज्ञान भी हमने लिया है, और उन सुन सुन कर हम कथाओं में जाते हैं, अनेक मनोरंजन करते हैं। आज वो महाराज जी आ रहे हैं, आज वो महाराज जी आ रहे हैं, आज वो महाराज जी अच्छी कथा करते हैं, आज वो महाराज जी कथा करते हैं। कथा सभी अच्छी है, सभी सुंदर है, उसमें भगवान के स्वरूपों का वर्णन है। भगवान ने एक कहानी के रूप में हमें बताया है, दर्शाया है कि जीवन को ऐसा जीना चाहिए और रथशील्ड के अधीन नहीं रहना चाहिए। रथशील्ड मतलब सर्पलोक का स्वामी, जिसने हमें बनाया है स्वर्ण कमाने के लिए। स्वर्ण से हमने पर्चियाँ कागज बनाया, कागज से हमने वापस बैंकिंग सेक्टर में उसको डाल दिया। अब हम सभी उसके कैदी हैं। और जीवन जीने का अधिकांश वास्तविक जीवन यही मान लिया लोगों ने, कभी यही जीवन है। जागृत है, नौकरी छोड़ देते हैं, क्योंकि जागृत लोग कोल्हू का बैल बनकर नहीं जीना चाहते। और स्वाभाविक है, जो जान गए वह गुलाम नहीं है, स्वयं के मालिक हैं, तो फिर वह शैतान की गुलामी कैसे कर सकते हैं। आपको मैं मेडिकल वर्ल्ड की बात बताऊं तो वर्ल्ड के प्रतीकों तक को ध्यान से देखिए, सभी में आपको सर्प की आकार दिखेगा, सर्प का आकार। सर्पाकार होने से वो आप सर्प का आकार देखेंगे तो इन सभी भावों से हमें यह कहा khali hath aaye थे, khali hath जाना है, क्योंकि ऊपर से कुछ नहीं लाए थे, ऊपर कुछ नहीं ले जा सकते। ये पृथ्वी पर जितना भी कमाया धन वो यहीं रह जाएगा। नमस्कार।